हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत ही शानदार होंगे। और मैं आपका फिजिक्स टीचर सूर्यभान सिंह राजपूत आपके लिए पहला लेक्चर लेके आ गया हूं फिजिक्स का प्यारे बच्चों, बेसिक मैथमेटिक्स का। इससे पहले कि इस चैप्टर को अपन शुरुआत करें, आप इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखें कि ये चैप्टर का इंपॉर्टेंस क्या है। तो इस पूरे जो सेशन चलेंगे अपने जो कंटिन्यूअस लेक्चर्स होने वाले हैं, इसके अंदर आपको हर एक लेक्चर की इंपॉर्टेंस बताई जाएगी और साथ ही साथ में आपको ये भी बताया जाएगा कि वो जो टॉपिक उस सेक्शन में कवर कराया जा रहा है वो आपके मेंस या एडवांस पॉइंट ऑफ व्यू से कितना इंपॉर्टेंट है या फिर कितना तवज्जो रखता है। First of all let us start with the first lecture that is called basic mathematics. प्यारे बच्चों, math is a language of physics. अगर आपको फिजिक्स के सम्स बहुत अच्छे से बनाने हैं तो आपको मैथ्स पे बहुत अच्छा कमांड होना चाहिए। मैं एकदम एक्सट्रीम टफ लेवल मैथमेटिक्स की बात नहीं कर रहा हूं, पर हां कुछ कुछ टॉपिक्स मैथमेटिक्स के ऐसे होते हैं जिनमें अगर आप बहुत अच्छे से कंफर्टेबल हैं तो फिजिक्स के जब आप सवाल करेंगे तो आप कोई भी समस्या फेस नहीं करेंगे। कई बच्चे ये गलती करते हैं, मैंने देखा है, बेसिक मैथमेटिक्स को बहुत लाइट ले लेते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, फिजिक्स में उनको सूडो फीलिंग आना स्टार्ट हो जाती है। उनको कंसेप्ट तो चमक रहा होता है, पर जब सवाल कर रहे होते हैं तो मैथ्स वाली प्रॉब्लम होती है और उसके बाद वो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। उसके बाद वापस से वो बेसिक मैथमेटिक्स में इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन के पीछे भागना स्टार्ट करते हैं और इधर उनका सिलेबस आगे की तरफ बढ़ता रहता है। प्यारे बच्चों, आपको ये गलती नहीं करनी है। You need to understand that mathematics is a language of physics. If you don't understand the basic concept of mathematics, it will be very hectic for you guys to make a problem solving on physics. Alright प्यारे बच्चों, इसको आप ऐसा समझिएगा जैसे आप फिजिक्स के प्रॉब्लम, जब फिजिक्स आप पढ़ोगे, राइट, तो आप इसको ऐसा समझिए कि ये आपके वो टूल्स हैं, मैथमेटिकल टूल्स, ये आपके जो टूल्स हैं जो किसी चीज को करने के लिए बहुत सहायक होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हथौड़ा, छैनी, प्लायर्स, ये सब क्या है? कोई अगर आप कोई काम करना चाहते हो तो ये आपके एफर्ट को बहुत आसान कर देते हैं। सिमिलरली फिजिक्स में अगर आप सवाल सॉल्व करोगे और अगर आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स के बारे में अच्छे से इंफॉर्मेशन होगा तो ये आपके एफर्ट को बहुत आसान कर देंगे। चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं, देखते हैं हम पहले लेक्चर में किसकी बात करने वाले हैं। गाइस, पहले लेक्चर में हम ट्रिग्नोमेट्री और फंक्शंस की बात करेंगे। ऑलराइट प्यारे बच्चों, तो चलिए आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मेजरमेंट ऑफ एंगल से। Now you need to understand one thing very clearly कि एंगल को मेजर कैसे किया जाता है और किसमें किया जाता है। एंगल को दो तरीकों से मेजर किया जा सकता है प्यारे बच्चों, एक रेडियंस में मेजर किया जाता है और एक डिग्रीज में मेजर किया जाता है। तो first important point that you need to understand that angles are angles can be measured in radians और डिग्रीज, रेडियंस और डिग्रीज। ओके, तो first of all let us try to figure it out what radian is and what degree is. चलिए ध्यान से देखते हैं बेटा। मान लीजिए ये कोई आर्क है, Suppose this is some arc. If this is arc and this angle is theta and this arc length is L while this radius is R. Arc length, L क्या है प्यारे बच्चों? L क्या है प्यारे बच्चों? आर्क लेंथ है, this is arc length. और R क्या है प्यारे बच्चों? R है रेडियस। R क्या है प्यारे बच्चों? R है रेडियस। ठीक है बेटा, तो ध्यान से देखिएगा, जो एंगल थीटा होता है अगर वो रेडियंस में एक्सप्रेस होता है, किसमें एक्सप्रेस होता है प्यारे बच्चों? रेडियंस में, तो वो होता है आर्क लेंथ अपॉन रेडियस। क्या होता है प्यारे बच्चों? Arc length upon radius. Did you guys get it और नॉट? तो मैं बता दूं आपको, थीटा होता है रेडियंस के अंदर arc length upon radius. Now moving on, moving on to the next important thing प्यारे बच्चों, जरा आप सोच के बताओ, अगर ये एक क्वार्टर सर्कल फॉर्म करे, क्या फॉर्म करे प्यारे बच्चों? अगर ये क्या करे, एक क्वार्टर सर्कल फॉर्म करे, तो ये एंगल डिग्रीज में तो आपको पता है 90 डिग्री है, पर आप मुझे बता सकते हैं क्या कि थीटा रेडियंस में कितना है? आपको पता है बेटा, आपको पता है पूरा सरकमफ्रेंस कितना होता है, टू पाई आर होता है कि नहीं होता है एक सर्कल का? तो वही क्वार्टर कितना हो जाएगा मुझे बता सकते हैं आप लोग? देखना ध्यान से बेटा, two pi r divided by four, that is pi r upon two. तो पाई आर अपॉन टू ये लेंथ हो चुका है divided by r, this will give you pi by two radians. मतलब थीटा कितना है? पाई बाय टू रेडियंस है। सिमिलरली अब मैं ऐसा बोल सकता हूं, देखो ध्यान से बेटा, for a full circle, for a full circle यह एंगल कितना हो जाएगा? Two pi r upon r, that is two pi. Did you guys get it और नॉट बेटा? तो क्या मैं कह दूं, क्या मैं कह दूं, देखना ध्यान से, it actually makes us to believe that 2 pi is nothing but 360 degrees. ये पूरा का पूरा टर्न कितना है? 360 डिग्रीज का, मतलब 1 पाई रेडियंस, मतलब pi radians is equals to 180 degrees. तो आपको कन्वर्जन बहुत आसानी से पता होना चाहिए क्या बेटा, कि एक रेडियन में, 1 रेडियंस में 180 अपॉन पाई डिग्रीज होता है। सिमिलरली 1 डिग्रीज में, 1 डिग्रीज में पाई अपॉन 180 रेडियंस होता है। I hope आप लोगों को ये दोनों बात प्यारे बच्चों बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। ठीक है, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा बेसिक एलिमेंट्री टेंथ क्लास के अंदर डिग्रीज क्या होते हैं और रेडियंस क्या होते हैं। आइए आगे की तरफ बात करते हैं। अगर मैं आपसे एक आध दो चार एग्जाम्पल लेने की बात करूं तो अगर मैं आपसे कहूं कि भाई बताइए 30 डिग्रीज कितने रेडियंस होगा, 30 डिग्रीज कितने रेडियंस होगा? तो आप देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। आपको पता है, आपको पता है 180 डिग्री के अंदर पाई रेडियंस होते हैं बेटा, तो एक डिग्री के अंदर कितने होंगे? पाई अपॉन 180 रेडियंस होंगे। सिमिलरली 30 डिग्रीज के अंदर कितने होंगे बेटा? Pi upon 180 multiplied by 30, this will give you pi by 6 radians. Did you guys get it or not? तो आपसे कोई कैसा भी एग्जांपल आप पूछ ले, you must be very comfortable in saying the answers. Similar example में अगर मैं आपसे पूछूं क्या कि भाई बताइए 3 पाई बाई 2, क्या बताइए प्यारे बच्चों, 3 पाई बाई 2 रेडियंस जो है वो डिग्रीज में कितना होगा? 3 पाई बाई 2 रेडियंस डिग्रीज में कितना होगा? तो आपको पता है, क्या पता है बेटा मुझे बताओ। सर पाई रेडियंस जो होता है वो 180 डिग्री होता है, तो सर 1 रेडियन जो होगा वो क्या हो जाएगा बेटा? 180 अपॉन पाई डिग्रीज। क्लियर हो गया? बिल्कुल सर क्लियर है। तो सर 3 पाई बाय 2 रेडियन जो होगा that would turn out to be what बेटा? 180 by pi multiplied by 3 pi by 2, खत्म खत्म, 90 नतीजा 27, 270 degrees. So these two are the examples on which you can actually see कि कैसे आप रेडियन से डिग्रीज में या फिर डिग्रीज से रेडियन में कन्वर्ट करते हैं। ऑलराइट प्यारे बच्चों, ऑलराइट, तो मैं कुछ आपको होमवर्क देता हूं, आप मुझे जरूर करके बताएं क्या कि 11 पाई बाय 2 कितने डिग्रीज होता है। सिमिलरली 360 डिग्री, not 360 degree तो बहुत ईजी हो गया, बताइए। Let us suppose 450 degree कितने रेडियंस होता है? जल्दी से प्यारे बच्चे उसका आंसर मुझे बताइएगा आप लोग, करेक्ट है कि नहीं है। 11 पाई बाय 2 कितने डिग्रीज होता है और 450 डिग्री कितना रेडियन होता है। बार बार आपको इसी के थ्रू होके जाना है। Let me repeat you once again, pi radian is 180 degree, just by heart this one, and किसको किसी में भी कन्वर्ट आप इसी तरीके से कर सकते हैं। चलिए प्यारे बच्चों आगे की तरफ बढ़ते हैं। जैसे कि हमने देख लिया कि डिग्री को रेडियन और रेडियन को डिग्री में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो बेसिक बेसिक आपको डायरेक्टली याद भी होना चाहिए, पता भी होना चाहिए। बेसिक्स क्या है बेटा, आपको पता होना चाहिए that 30 degrees, 45 degrees, 60 degrees, 90 degrees and 180 degrees in the form of, in the form of what बेटा, रेडियंस के फॉर्म में आपको सारे आंसर्स पता होने चाहिए। This is pi by 6, this is pi by 4, this is pi by 3, this is pi by 2 and of course this is pi. Now more or less angles का मेजरमेंट पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, ये किस बात पे डिपेंडेंट होता है, ये भी हमको बहुत अच्छे से मालूम होना चाहिए। तो आगे गाइस देखते हैं, देखिए ध्यान से। तो प्यारे बच्चों अगर ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस है, दिख रहा होगा आप लोगों को, ये पॉजिटिव वाई एक्सिस है, ये नेगेटिव वाई एक्सिस है। Alright everyone, alright sir, तो ध्यान से देखना, ध्यान से देखना छोटे, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज लिया गया एंगल, रिपीट कर रहा हूं मैं, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज लिया गया angle will be considered as a positive angle, while positive X axis से क्लॉकवाइज लिया गया angle will be considered as a negative angle. Let me repeat it and frame in the words what बेटा, angle taken, angle taken anti-clockwise from positive x axis is positive angle, is positive angle, while angle taken, angle taken clockwise, angle taken clockwise from positive x-axis is taken as, is taken as negative angle. याद रखेंगे क्या गाइस आप लोग, ये चीज छोटी छोटी चीजें हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल देख ध्यान से देख बच्चे, देख ध्यान से देख छोटे, अगर मैं इस एंगल को बोलूं let us suppose 30 degree, तो देखिए एंटी क्लॉकवाइज गया पॉजिटिव एक्सिस से, तो it could be written as this angle is pi by 6 और 30 degrees. While in a similar manner, in a similar manner, अब ध्यान से देखना छोटे, अगर तू नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, ये देखिए क्लॉकवाइज घुमा है कि नहीं, तू घुमा है, बिल्कुल घुमा है सर, ये क्लॉकवाइज है, देखो ध्यान से, पूरा 360 होता, 360 में से 30 घटा दिया तो ये एंगल कितना है, 330 डिग्री हो गया, दिख गया आपको, बिल्कुल दिख गया। तो सर इसको या तो पाई बाय सिक्स या 30 डिग्री बोलो, या फिर और माइनस ऑफ 330 डिग्री बोलो, या फिर और 2 pi minus pi by 6 with a negative sign. Did you guys get it और नॉट बेटा? 2 पाई माइनस पाई बाय 6 कितना हो जाएगा, 11 पाई बाय 6। तो इस एंगल को क्या बोला जा सकता था, पाई बाय 6 और minus 11 pi by 6। They both are the correct explanation. ठीक है, तो let me recall कि अभी हमने क्या सीखा मेजरमेंट ऑफ एंगल में। हमने सीखा कि कैसे हम एक एंगल को मेजर करते हैं। Angles can be measured in the form of degree और in the form of radians. In case of radians, जो एंगल थीटा रेडियंस के अंदर मेजर किया जाता है वो आर्क लेंथ अपॉन रेडियस होता है। और यहां से हमको पता चला क्या बेटा कि जैसे 2 पाई आर अपॉन आर जो है एक पूरे सर्कल का सरकमफ्रेंस होता है, 2 pi r upon r gives a result of 2 pi, और 2 पाई कुछ नहीं 360 डिग्री के इक्विवेलेंट है। सिमिलरली यहां से हमें पता चला कि pi radians is equivalent to 180 degrees. यहां से आप किसी भी रेडियन को पाई में या फिर किसी भी पाई को रेडियन में कन्वर्ट, सॉरी किसी भी रेडियन को डिग्रीज में या फिर किसी भी डिग्रीज को रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद मैंने आपसे चर्चा किया क्या कि एंगल्स का मेजरमेंट पॉजिटिव और नेगेटिव कैसे लिया जाता है। मैंने आपको बताया पॉजिटिव एक्स एक्सिस से अगर एंटी क्लॉकवाइज घूमा जाएगा then angle will be taken as positive, और पॉजिटिव एक्स एक्सिस से अगर क्लॉकवाइज घूमा जाएगा then angle will be taken as negative. चलिए प्यारे बच्चों, इसी के साथ बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब बात करते हैं बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की। सो I hope आपको बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस तो पता ही होंगे, एक बार अपन वापस से रिकॉल कर लेते हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। First of all, if this angle is theta, this is called perpendicular, this is called base, this is called hypotenuse. And obviously, according to Pythagoras theorem, चले तो बात कर रहे थे अपन बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की। तो देखेंगे ध्यान से प्यारे बच्चों, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे। अगर ऑब्वियसली आपको पता ही है पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है। पाइथागोरस थ्योरम कहता है that p square plus b square is equals to h square. First of all this is very important thing. Second important thing, ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे बेटा, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta and cosec theta. They are the six basic trigonometric functions, जो कि क्या-क्या होते हैं ध्यान से देखना बेटा। This is perpendicular upon hypotenuse, this is base upon hypotenuse, right beta, and this is perpendicular upon base, this is base upon perpendicular, correct है क्या बेटा? That is sec theta, that is hypotenuse upon base, and then cosec theta is hypotenuse upon perpendicular. All right everyone, कई बच्चे इसको एक अलग तरीके से भी याद रखते हैं। कैसे बेटा, देखो ध्यान से, that is Pandit Badri Prasad हर हर भोले। और ऊपर के फंक्शंस क्या होते हैं बेटा? सोना चांदी तोले कम से कम, है ना, कम।
ऑलराइट एवरीवन, इसका मतलब क्या है देखना ध्यान से प्यारे बच्चों। Simply means, it simply means it is a table of sine, cos, tan, P upon H, B upon H, P upon B, and similarly this will be cosec, sec and cot. तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, ऑब्वियसली आपने पढ़ा ही होगा टेंथ क्लास में प्यारे बच्चों इस चीज को। Easy peasy, that sine is P upon H, cos is B upon H, tan is P upon B, cosec is H upon P, sec is H upon B and cot is B upon P. All right everyone, all right sir, ध्यान से। अब एक बात ध्यान से देखिए, बेसिक कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज भी होती है जो आपको मालूम होना चाहिए बहुत अच्छे से। सबसे पहली आइडेंटिटी तो आपने पता ही होगा प्यारे बच्चों, sine square theta plus cos square theta is equals to one. Very good. दूसरी जो इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है वो क्या है बेटा, देखना ध्यान से, sec square theta, sec square theta करोगे तो कितना हो जाएगा बेटा, h square upon b square, है ना, माइनस टेन स्क्वायर थीटा। तो h square upon b square minus p square upon b square will give you b square upon b square, that is 1. Last but not the least, cosec square theta, correct है बेटा, minus cot square theta is equals to 1. So these are the three basic trigonometric functions, मतलब six basic trigonometric functions and three basic trigonometric identities which you must remember while this is a Pythagoras theorem. This is a Pythagoras theorem for a right angle triangle. All right प्यारे बच्चों, ऑल राइट, चलिए आगे तरफ बढ़ते हैं। तो इसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज जो आती है प्यारे बच्चों वो आती है क्वाड्रेंट रूल। तो यहां पे मैंने ऑलरेडी कुछ एक डायग्राम बना रखा है, मेरे वर्ड्स के साथ चलते रहिएगा आगे ताकि आपको क्वाड्रेंट रूल बहुत अच्छे समझ में आए। And this is the very most important rule wise, है ना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रूल है छोटे, तो इसको छोड़ना नहीं है अभी, समझा क्या चीते, चला देख आगे देखते हैं। Now what will actually happen that quadrant rule आपको बताएगा क्या कि किसी भी एंगल का जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होता है उसकी वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जाती है। छोटे मोटे एंगल्स का तो आपको पता है 0 से लेकर 90 डिग्री तक, पर 90 डिग्री या उससे ज्यादा की जो वैल्यूज है 270 डिग्री, 540 डिग्री, 1140 डिग्री, इन सब की वैल्यूज को कैसे निकाला जाएगा ये आप पता करेंगे क्वाड्रेंट रूल से। तो first of all let me introduce you to the quadrant rule. What does it says. देखिए मैंने एंगल का जो कैलकुलेशन है वो यहां से स्टार्ट किया है और आपको पता है एंटी क्लॉकवाइज अगर मैं मूव करता हूं तो angle will be taken as positive. देखिए पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे मैंने पहले जीरो डिग्री लिया है, 90 डिग्री उठोगे तो ये पाई बाय टू हो जाएगा, फिर कितना हो जाएगा बेटा पाई हो जाएगा, फिर कितना हो जाएगा थ्री पाई बाय टू हो जाएगा, उसके बाद टू पाई, फिर फाइव पाई बाय टू, फिर थ्री पाई, फिर seven pi by two and then four pi and then it will move on. All right everyone, all right right sir. आइए देखेंगे तो इस एक्सिस को जो पॉजिटिव एक्स एक्सिस है उसको टू एन पाई एक्सिस का नाम दे सकता हूं क्या? देखो ध्यान से, एन की वैल्यू पहले जीरो रखो तो जीरो आ जाएगा, एन की वैल्यू वन रखो तो टू पाई, एन की वैल्यू टू रखो तो फोर पाई। तो इस एक्सिस को बोला है मैंने two n pi axis. All right everyone, all right sir. Similarly minus x axis को क्या मैं two n plus one pi axis लिख सकता हूं क्या? एन की वैल्यू देखो जीरो रखो बेटा, पहला आएगा पाई, एन की वैल्यू वन रख बेटा तो two plus one three pi, ऐसे ही अगला कितना आएगा फाइव पाई। बिल्कुल सर, बिल्कुल बोल सकते हैं अपन। ऐसे ही ऊपर की तरफ चलते हैं, जरा देखो ये क्या है, pi by two five pi by two, तो pi by two multiplied by, या इसके आगे वाले नंबर ऑड नंबर है तो ऑड नंबर को टू एन प्लस वन से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। याद रखना, कभी भी याद रखना प्यारे बच्चों, जो ऑड नंबर होता है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए टू एन प्लस वन का इस्तेमाल करेंगे और जो इवन नंबर होता है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए एन का इस्तेमाल, सॉरी टू एन का इस्तेमाल कर दे। करेक्ट है कि नहीं है प्यारे बच्चों? बिल्कुल सही सर। तो देखिए यहां पे two n plus one pi by two बोल देता हूं, पर ध्यान से देखना, इधर वन है, फिर फाइव है, फिर नाइन आएगा, चार चार का गैप आ रहा है, दिख रहा है क्या? वन फाइव नाइन थर्टीन। तो यहां पे एन जो है वो इवन नंबर को बिलोंग कर रहा है। एन किसको बिलोंग कर रहा है? इवन नंबर को बिलोंग कर रहा है। तो एन की वैल्यू पहले एक बार टू डालो तो कितना हो जाएगा बेटा, टू टू जा four plus one five by two. ऐसे ही एन की वैल्यू अगली बार फोर डालना पड़ेगा तो फोर टू जा eight plus one nine pi by two. Similarly negative y axis में n belongs to odd number, तो इसको आराम से देखिए और दिमाग में बैठा लीजिए क्या कि कौन सी एक्सिस किधर होती है। साथ ही साथ में जो ये पाई वाली एक्सिस होती है, ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो होती है वो होती है नो चेंज एक्सिस। क्या होती है प्यारे बच्चों? नो चेंज एक्सिस। और जो वर्टिकल एक्सिस होती है वो होती है चेंज एक्सिस। वर्टिकल एक्सिस क्या होती है? Change axis. दोबारा से एक साथ बता रहा हूं, ध्यान से सुनो। क्या हो गया भैया आपके सामने sir, positive x, negative x, positive y, negative y. Positive x है two n pi axis, negative x है क्या बेटा two n plus one pi axis. Positive y axis कौन सी है? Two n plus one pi by two, negative भी two n plus one pi by two, पर ऊपर वाले में एन इवन है, नीचे वाले में एन ऑड है। चमका क्या छोटे? वापस से हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो है प्यारे बच्चे वो क्या है? नो चेंज एक्सिस है, और वर्टिकल एक्सिस क्या है छोटे? चेंज एक्सिस है। चेंज एक्सिस और नो चेंज एक्सिस मतलब क्या है अभी आप थोड़ी देर में समझ जाएंगे, पर याद रहे ये एक्सिस होती है नो चेंज एक्सिस और ये एक्सिस होती है चेंज एक्सिस। ध्यान से देखिएगा, क्वाड्रेंट रूल करता है कि कोई भी एंगल अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है, this is first quadrant right, this is second quadrant, this is third quadrant and this is fourth quadrant. ये कहता है कि कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का एंगल अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है तो उसका आंसर सब में पॉजिटिव आएगा। दूसरा क्या कहता है बेटा, अगर साइन और कोसेक, साइन का उल्टा क्या होता है बेटा, कोसेक, अगर ये सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है कोई भी एंगल तो ये दोनों पॉजिटिव होंगे, all other will be negative. Similarly अगर थर्ड क्वाड्रेंट में एंगल लाई करता है तो टेन और कॉट पॉजिटिव होंगे, all other will be negative. और फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर एंगल लाई करता है तो प्यारे बच्चों क्या होगा, यहां पे पॉजिटिव होगा, बाकी सब में कौन, कॉसेक और सेक पॉजिटिव होगा, बाकी सब ट्रिग्नोमेट्रिक, अ, वैल्यूज के लिए वो नेगेटिव हो जाएगा। तो ध्यान से देखना प्यारे बच्चों। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान सुनना, फॉर चेंज एक्सिस, याद रखना ये, फॉर चेंज एक्सिस साइन जो होगा वो कॉस में चेंज होगा। किसमें चेंज होगा, कॉस में। और इस एरो का मतलब है कॉस भी साइन में चेंज होगा अगर चेंज एक्सिस आ गई तो। दूसरा जो टेन होगा वो किसमें चेंज होगा प्यारे बच्चों, कॉट में, और जो कॉट होगा वो टेन में। सिमिलरली सेक जो होगा वो किसमें चेंज होगा बेटा, कोसेक में, और कोसेक किसमें चेंज होगा, सेक में। ये जो बोर्ड पे लिखा गया है दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, एक वो ग्राफ, ये डायग्राम, और दूसरा ये चेंज एक्सिस पे कौन-कौन कैसे चेंज होगा। तो आइए चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि इस प्रकार के क्वेश्चंस को आपको कैसे सॉल्व करना है, कैसे डील करना है। तो I will give you सब सिंपल फ्यू स्टेप्स जो आपको हर बार उस स्टेप को फॉलो करना है एंड then आपको उसके अकॉर्डिंगली आंसर देना है। ठीक है बेटा, चलिए आइए तो देखेंगे ध्यान से। मैं एक एग्जांपल लेता हूं सिंपल सा, सिंपल सा, tan of 3 pi by 2 minus theta. बने रहिएगा, ध्यान से देखते रहिएगा। मैंने कोई से एक रैंडम एंगल लिख लिया, tan of 3 pi by 2 minus theta किसके बराबर होगा, आइए निकालने की कोशिश करते हैं। तो स्टेप वन, मैं स्टेप बाय स्टेप चलूंगा बच्चे, प्यारे बच्चों। स्टेप वन, स्टेप वन कहता है identify the quadrant, identify the quadrant, identify the quadrant. Quadrant को आइडेंटिफाई करते हैं। सबसे पहले बताओ 3 पाई बाय 2 कहां है? सर 3 पाई बाय 2 ये वाली एक्सिस है, करेक्ट है कि नहीं है? ध्यान से सुनना। 3 pi by 2 minus theta, मतलब पहले 3 पाई बाय 2 पे गए हो गए, मैंने बताया आपको हमेशा एंटी क्लॉकवाइज एंगल चलना है, तो एंगल 3 पाई बाय 2 पहले यहां तक पहुंचे और माइनस थीटा है, मतलब 3 पाई बाय 2 से पहले होगा कहीं, तो कौन सा क्वाड्रेंट हो चुका है गाइस? Third quadrant. अगर ये 3 पाई बाय 2 प्लस थीटा होता तो पहले 3 पाई बाय 2 चलते एंटी क्लॉकवाइज। मैंने बताया आपको पॉजिटिव सेंस ऑफ एंगल क्या होता है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज चलोगे तो positive sense of angle direction होता है वो। देखो ध्यान से, यहां से यहां तक मूव किया 3 pi by 2 minus theta बोले तो थर्ड क्वाड्रेंट, प्लस थीटा बोले तो फोर्थ क्वाड्रेंट। तो सबसे पहला आंसर मुझे बता छोटे, क्या लिख दूं मैं कि ये जो क्वाड्रेंट है वो कौन सा क्वाड्रेंट है? सर ये तो थर्ड क्वाड्रेंट है। बहुत बढ़िया, आइडेंटिफाई द क्वाड्रेंट आपने कर लिया, करेक्ट है। थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर आपको मालूम है टेन एंड कॉट जो है वो पॉजिटिव होते हैं, परफेक्ट है कि नहीं है? थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर टेन और कॉट क्या होते हैं बेटा? पॉजिटिव होते हैं। अच्छा, तो एक बात बताओ, एक बात बताओ, अगर टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं तो यहाँ पे तो टेन लिखा है कि नहीं लिखा है? बिल्कुल सही सर, तो सर सबसे आगे तो एक पॉजिटिव साइन लगा दो आप, तो थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव होता है। स्टेप वन कंप्लीट हो चुका है। दूसरा step two, C for change axis, C for change axis. अरे ये वाली एक्सिस तो सर चेंज एक्सिस होती है, थ्री पाई बाई टू वाली, पाई बाई टू वाली एक्सिस होती है चेंज, और पाई वाली एक्सिस होती है नो चेंज एक्सिस। हाँ सर, तो देख लिया अपन ने, yes it belongs to the change axis category and that is why tan will get converted into cot. Yes sir, so answer will be plus cot theta, and that is how you will write to the answers. Alright प्यारे बच्चों, बिल्कुल सही सर। अच्छा, कई स्टूडेंट्स को ये याद रखने में भी दिक्कत होती है, तो इसके लिए एक मैं छोटी सी ट्रिक बता देता हूं आपको quadrant wise. This is called, कई लोग इसको कास्ट रूल से भी याद रखते हैं, पर आप ऐसे याद रखिए, ऑल स्टूडेंट्स, आप लोग पढ़ के कहां जाओगे, कॉलेज में जाओगे कि नहीं जाओगे बेटा? तो all students to college. A, पहले क्वाड्रेंट में सब पॉजिटिव हैं, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और साइन का उल्टा कोसेक, साइन और कोसेक, ये दोनों पॉजिटिव हैं। टी फॉर टैन और टैन का उल्टा कॉट, ऐसे ही C for cosec, sorry cosec तो हो गया, सी फॉर क्या बोलोगे बेटा, C for cos and cos and sec. All right, all student to college, that is the case and that is how you have to solve it. All right everyone, all right प्यारे बच्चों, चलिए आइए तो कुछ इस पे सवाल देखते हैं, कुछ सवाल करने की कोशिश करते हैं। मैंने एक एग्जांपल से आपको करके दिखा दिया है, मैं कुछ और एग्जांपल्स के साथ आपको पेश करता हूं। आइए देखते हैं। सबसे पहला सवाल देखते हैं कि भाई आप बताइए, sine of 19 pi by two minus theta कितना होगा? Sine of 19 pi by two minus theta कितना होगा? सबसे पहला स्टेप मैंने तेरे को क्या बताया था छोटे, कि पहले क्वाड्रेंट को आइडेंटिफाई कर। आजा करते हैं सर, 19 पाई बाई टू, देखिए ध्यान से, इस 19 को मैं टू एन प्लस वन से इक्वेट कर दूं क्योंकि पाई बाई टू एक्सिस है कि नहीं है बेटा, पता बताओ। यस सर, तो ये आ गया 18 is equals to two n और एन की वैल्यू आ चुकी है 9। अगर एन की वैल्यू 9 आई है तो ये कैसा नंबर है क्या सर? ये तो एक ऑड नंबर है, तो सर कंफर्म ये नीचे वाले पॉइंट पे होगा क्योंकि एन बिलोंग्स टू ऑड। कहां होता है बेटा? माइनस वाई एक्सिस पे होता है। तो अगर ये एन ऑड को बिलोंग कर रहा है, प्यारे बच्चे ध्यान सुनना, और माइनस थीटा है, मतलब तुम समझ गया नीचे चला गया और माइनस थीटा वापस से, क्वाड्रेंट कौन सा आ चुका है? थर्ड क्वाड्रेंट। और थर्ड क्वाड्रेंट में तुझे पता है साइन होता है नेगेटिव, और ये चेंज एक्सिस है, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है प्यारे बच्चों? चेंज एक्सिस को। तो साइन किसमें चेंज होगा बेटा? कॉस में। Answer will be minus of cos theta. I hope आप लोगों को ये बहुत अच्छे से क्लियर हुआ हो। ठीक है प्यारे बच्चों, अभी और दो चार एग्जांपल करूंगा ताकि और क्लैरिटी आ जाए आपको। अगला सवाल देखते हैं, थोड़ा सा ट्विस्ट करता हूं मैं। Tan of 20 pi by 2 minus theta. फिर ये पाई बाय टू मत देख लेना, पहले देखो डिविजिबल है, ये 22 से डिविजिबल है, तो ये क्या लिखा हुआ है बेसिकली? सर आपने तो ये तो लिखा हुआ है simply tan of 10 pi minus theta. 10 pi किधर आएगा बेटा? 10 पाई 2n पाई वाली एक्सिस पे आएगा कि नहीं? दो से डिविजिबल है ना 10, अगर 2n पाई वाली एक्सिस पे नहीं आता तो नेगेटिव वाली एक्सिस पे आता है ना, तो ये 2n पाई एक्सिस पे होगा। तो 2n पाई, 2n पाई बोले तो ये 2 pi, 4 pi, 6 pi, 8 pi, 10 pi, 10 pi, उसके बाद क्या लिखा हुआ है? उसके बाद क्या लिखा हुआ? 10 पाई माइनस थीटा, मतलब 10 पाई पे आप आ गए माइनस थीटा, मतलब कौन सा quadrant? Sir this belongs to quadrant 4, and in quadrant 4 10 is a negative term, and in quadrant 4 10 is a negative term, and this is no change axis, तो answer will be minus of tan theta. Did you guys get it or not? बिल्कुल सही सर। और थोड़े से क्वेश्चन लेते हैं और एक बढ़िया सवाल लेते हैं प्यारे बच्चों। Now the next problem is consider cosec of एक हजार इक्यावन pi by two plus theta. बताइए इसकी वैल्यू क्या होने वाली है? एक हजार इक्यावन। फर्स्ट ऑफ ऑल दिख गया कि एक हजार इक्यावन दो से डिविजिबल नहीं है, तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस तो नहीं होगी, वर्टिकल एक्सिस पे ही कहीं होगा। आइए देखते हैं वर्टिकल एक्सिस पे कहां होगा। तो एक हजार इक्यावन is equals to two n plus one, तो एक हजार इक्यावन minus one equal to two n, तो ये हो गया, कितना हो जाएगा? एक हजार पचास बराबर टू एन। यस और नो बेटा, बिल्कुल सही। और एन की वैल्यू जो भी आएगी, एन की वैल्यू जो भी आएगी, क्या आएगी बताओ? दो पांच दस, यस और नो बेटा, बिल्कुल सही सर। दो दूनी चार, बिल्कुल सही सर। हासिल एक और दस, दो पांच दस। ये कैसा नंबर आया है? एक ऑड नंबर आया है। कैसा नंबर आया है प्यारे बच्चों? ये एक ऑड नंबर आया है। And if this is odd then ये कंफर्म माइनस वाई एक्सिस होगा कि नहीं होगा? ऑड नंबर नीचे होता है, इवन नंबर ऊपर होता है, और उसमें प्लस थीटा ऐड कर दिया गया है। So sir this belongs to fourth quadrant, this belongs to fourth quadrant, and in fourth quadrant cosec is negative because cos and sec is positive in fourth quadrant. तो सबसे पहले आगे लगाएंगे क्या यहाँ पे? नेगेटिव, और ये है सर चेंज एक्सिस, तो कोसेक किस में चेंज हो जाएगा? सेक में चेंज हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा minus of sec theta. Answer हो जाएगा minus of sec theta. Let us do one more last problem, that is, गौर करके देखते हैं अपन क्या बचा है। टैन ले लिया, साइन ले लिया, कोसेक ले, कॉट का ले लेते हैं। चलो कॉट ऑफ कुछ भी लिख लेते हैं, one seven nine two four pi by two plus theta. तो दिख रहा है, तबीयत से दिख रहा है आपको, देखो ध्यान से, ध्यान से देखो प्यारे बच्चों, आपको दिख रहा है कि टू से डिविजिबल है, तो टू एन प्लस वन तो करने की जरूरत ही नहीं है। मतलब टू से डिविजिबल नहीं होता तो टू एन प्लस वन करके पता करते हैं इवन है ऑड है, ऊपर है या नीचे है, चमका कि नहीं चमका। बिल्कुल सर, तो देख ध्यान से जरा सॉल्व कर, दो आठ सोलह, एक सत्रह, दो नवा अठारह, एक उन्नीस, दो छके बारह, दो दूनी चार। अरे सर ये तो टू एन पाई एक्सिस पे लाई कर रहा है। देखो ना पाई के साथ क्या मल्टीप्लाइड है, एक इवन नंबर मल्टीप्लाइड है। इवन नंबर कहां पे होता है, देखो ध्यान से, ये रहा इवन वाला एक्सिस, ये रहा ऑड वाला एक्सिस, तो उसके बाद प्लस थीटा है, मतलब फोर्थ क्वाड्रेंट पे तो आ ही गया, प्लस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट दिखा दिया इसने सर, ये तो फर्स्ट क्वाड्रेंट से बिलोंग करता है। किस क्वाड्रेंट से बिलोंग करता है? फर्स्ट क्वाड्रेंट से सर सभी पॉजिटिव होते हैं, तो इसका आंसर तो क्या रहेगा, कॉट ऑफ थीटा। और नो चेंज एक्सिस होता है सर, ये नो चेंज एक्सिस होता है, angle will remain same. Did you guys get it और not? So this is how you will solve the problem based on quadrant rule. जैसे कि आपने क्वाड्रेंट रूल सीख लिया है, मैं एक बार वापस से रिकॉल कर देता हूं प्यारे बच्चों कैसे किए हैं मैंने सारे सवाल। फर्स्ट आइडेंटिफाई द क्वाड्रेंट। उस क्वाड्रेंट में आप देखिए कि वो जो भी आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दे रखा है वो अगर एग्जिस्ट करता है तो take it as a positive, otherwise it will be a negative. जैसे ही आपने कर लिया, आप देखिए कि वो क्या चेंज एक्सिस पे लाई कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर चेंज एक्सिस पे लाई कर रहा है तो उसके करस्पॉन्डिंग आप ट्रिग्नोमेट्रिक, आ, वैल्यू लिख लीजिए आप, और नहीं कर रहा है तो रिमेन एज इट इज, उसको ऐसे ही रखने की कोशिश करें। चलिए आगे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं बहुत ज्यादा। देखिए क्या होता है छोटे कि कुछ फंक्शंस इवन फंक्शंस होते हैं और ऑड फंक्शंस होते हैं, वो फंक्शंस के अंदर अभी अपन देखेंगे, डोंट वरी अबाउट इट। लेकिन मैं आपको बता दूं ये दो चीजों को आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। क्या? That Cos of minus theta cos theta के बराबर होता है और sec of minus theta sec theta के बराबर होता है। एंड ये दोनों के दोनों इवन फंक्शंस होते हैं। कैसे फंक्शन होते हैं बेटा? ये इवन फंक्शन होते हैं। इवन फंक्शन क्या होता है प्यारे बच्चों? इवन फंक्शन होता है जो f of x f of minus x के बराबर रखे। दिख रहा हो आपको? Theta, cos of theta is cos of minus theta. Similarly इन दोनों को बस आप याद रखो, ये दोनों इवन है, बाकी सब ऑड है। बाकी सब ऑड का मतलब क्या है? ध्यान से सुनना। बाकी सब ऑड का मतलब है चाहे साइन ले लो, चाहे साइन ऑफ माइनस थीटा हो, चाहे क्या बचा आप अपना बताओ, कॉट ऑफ माइनस थीटा हो, सेक तो हो गया है, टेन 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 है ना, टेन ऑफ माइनस थीटा हो या फिर cosec of minus theta, they all will give a value of minus बाहर निकल जाता है माइनस साइन थीटा, ये हो जाएगा माइनस कॉट थीटा, ये हो जाएगा माइनस टैन थीटा और ये हो जाएगा माइनस कोसेक थीटा। याद रखोगे। और ये फंक्शंस कहलाते हैं बेटा ऑड फंक्शंस। ये फंक्शन कैसे कहलाते हैं? ऑड फंक्शंस कहलाते हैं प्यारे बच्चों। ये that is f of minus x जो होता है वो minus of f of x के बराबर हो जाता है। Alright everyone, this is even function, this is odd function. याद रखेंगे, सिर्फ इसका याद रखो, अगला तो ऐसे याद रखो कि सबके आगे माइनस आ जाता है अगर एंगल में माइनस है। किसको छोड़ के? कॉस और सेक को छोड़ के, हमेशा याद रहेगा। किसको छोड़ के? कॉस और सेक को छोड़ के सर। चले, और बेसिक बेसिक आपको ये तो थोड़ा पता ही होना चाहिए, जैसे साइन, कॉस है ना, टेन, ठीक है, उसके बाद कोसेक, उसके बाद कॉस का उल्टा क्या हो जाएगा बेटा, सेक, एंड then cot की वैल्यूज है ना। मैं यहाँ पे एंगल लिख दे रहा हूं, जीरो, सिक्सटी डिग्रीज, 45 डिग्रीज, अगला क्या आएगा बेटा, zero sixty, sorry zero thirty, forty five, sixty degrees, ninety degrees. All right everyone, all right sir. और मैं आपको बता दूं साइन जीरो होता है बेटा zero, one by two, one by root two, root three by two and one. Cos क्या हो जाएगा बेटा, one, root three by two, one by root two, one by two and zero. What will be the value of ten? Zero. दिख रहा है आपको, one by root three, one, root three and not defined. One upon zero infinity होता है, या फिर आप कह सकते हो नॉट डिफाइंड। कोसेक क्या हो जाएगा बेटा, साइन का उल्टा, वन अपॉन साइन होता है, तो that is not defined. Two, root two, two by root three and one. Similarly sec क्या हो जाएगा, one, two by root three, root two, two and not defined. Alright everyone, और कॉट क्या हो जाएगा, not defined, Root three, one, one by root three and zero. ये सारी वैल्यूज आपको मतलब बेसिक टेंथ क्लास में आपने सीखी ही होंगी, पर साथ ही साथ आपको रिकॉल और आपको याद जरूर होना चाहिए। तो सब इंपॉर्टेंट पॉइंट में हमने देखा कि किन एंगल्स के साथ साइन, कॉस और सारी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज की वैल्यूज क्या-क्या होती हैं और साथ ही में कौन से फंक्शंस इवन होते हैं, कौन से फंक्शंस ऑड होते हैं। तो प्यारे बच्चों, अभी तक हमने सीख लिया तीन इंपॉर्टेंट चीजें। क्वाड्रेंट रूल के बारे में हमने देख लिया, साथ ही साथ में एंगल कैसे मेजर करते हैं उसके बारे में हमने देख लिया, और साथ ही साथ में हमने पता कर लिया कि कौन से इवन फंक्शंस होते हैं और कौन से ऑड फंक्शंस होते हैं। चलिए last but not the least, अब अपन चलते हैं अपने मेन इंपॉर्टेंट चीजों की तरफ, that is general trigonometric formulas. मैंने सारे फॉर्मूलेस को यहाँ पे एक साथ लिख दिया है। मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि जिन जिन फॉर्मूले पे मैं स्टार मार्क करूंगा फॉर्मूले आपको जरूर याद होने चाहिए, ठीक है। वैसे तो सारे ही याद होने चाहिए, आपको मैथ्स में भी बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेंगे, पर फिजिक्स के अंदर जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले है मैंने सारे फॉर्मूलेस की लिस्ट यहाँ पे आपके लिए लिख दी है। चलिए, तो सबसे दो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले जो फिजिक्स में आपको यूज होने वाले हैं बेटा, वो होते हैं half angle formulas. They are the most important formulas which must be used in physics. ये हाफ एंगल फॉर्मूला क्या कहता है प्यारे बच्चों? ये कहता है that 1 plus cos n theta gives you 2 cos square n theta by 2 and 1 minus cos n theta gives you 2 sin square n theta by 2. वापस से 1 plus cos n theta is 2 cos square n theta by 2 and 1 minus cos n theta is 2 sin square n theta upon 2. Alright प्यारे बच्चों, ऑलराइट। उसके बाद आता है sin a plus b, that is sin a cos b plus cos a sin b, flip हो जाता है। Similarly sin a minus b, बीच में आ जाएगा माइनस। अगर आप ध्यान से देखना, प्लस से माइनस की तरफ आपको जाना है, देखो तो यहां पे a plus b है, b को माइनस बी से रिप्लेस कर दो, तो b को अगर माइनस बी से रिप्लेस करोगे बेटा, ध्यान सुनना, तो cos of minus theta तो cos theta के बराबर ही होता है, तो उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ा, लेकिन sin of minus theta minus sin theta के बराबर होता है, इसलिए देखो माइनस बाहर आ गया है। ऑलराइट एवरीवन, ऑलराइट। अगला आता है cos of a plus b, ये होता है cos a cos b minus sin a sin b and cos of a minus b cos a cos b plus sin a sin b। Cos a plus b में यहां माइनस आएगा और माइनस में यहां पे क्या आएगा प्यारे बच्चों, प्लस आएगा। सिमिलरली tan plus minus a होता है tan a plus minus tan b upon 1 minus plus tan a tan b। ये भी एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको आपको याद रखना है बेटा। This one and these all four are very important. Most important are half angle formulas. Sin C plus sin D, that is 2 sin C plus D by 2 into cos C minus D by 2. Sin C minus sin D, 2 cos C plus D by 2 into sin C minus D by 2. Cos C plus cos D, 2 cos C plus D by 2 into cos C minus D by 2. Cos C minus, uh, cos D, अब देखो ध्यान से, cos C minus cos D में आगे माइनस आया, देखो यहाँ पे minus 2 sin C plus D by 2 into sin C minus D by 2 and 2 sin A sin B होगा। अच्छा, 2 sin A sin B कैसे निकाल सकते थे, देखो ध्यान से, अगर आप अगर आप cos of A minus B में से cos of A plus B घटा देते तो देखिए कट जाता, ये कट जाता, क्या आ जाता, two sine A sine B, है ना। तो नीचे वाले फॉर्मूला अगर आप याद ना भी रखो तो आप इन एक्सप्रेशन से डिराइव कर सकते हो सारे के सारे फॉर्मूले। बट एंगल ये वाले अगेन वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हो जाएंगे। क्या बेटा बताओ, साइन टू थीटा होगा two sine theta, cos theta cos two theta होगा two cos square theta minus one या फिर cos square theta minus sine square theta, while tan two theta will be given by two tan theta minus upon one minus tan square theta. All right everyone, all right sir, I hope अपन ने सारे फॉर्मूले जो इंपॉर्टेंट, हाँ सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज गाइस अपन ने कवर कर लिए हैं। अब हाफ एंगल फॉर्मूले पे एक आध दो प्रॉब्लम करते हैं ताकि आपको फॉर्मूले में हल्का सा कन्विक्शन आ जाए। फॉर्मूले में क्या आ जाए, हल्का सा कन्विक्शन आ जाए। आइए देखते हैं, बात करते हैं हाफ एंगल फॉर्मूला पे बेस्ड। चलिए अगर मैं आपसे पूछ दूं कि भाई ज्ञात करो, एक प्रॉब्लम कर रहा हूं मैं, find the value of 1022.5 degrees. किसकी वैल्यू पता करनी है प्यारे बच्चों आपको? 1022.5 डिग्रीज की वैल्यू पता करनी है। Now if you find these value of ten, ten twenty, देखो आपको पता है 1045 की वैल्यू आपको पता है, है ना। तो अगर आपको 1045 पता चल जाए तो 1022.5, 1045 आपको पता है 1 होता है। आइए निकालने की कोशिश करते हैं, निकालने की कोशिश करते हैं। आइए देखिए, देखिए आपको पता है tan ऑफ थीटा होगा sine of theta upon cos of theta. Alright everyone, tan theta होगा sine theta upon cos theta. Perfect. Now if you try to remember that, ध्यान से देखना, 1 माइनस कॉस एन थीटा क्या 2 sine square n theta by 2 के बराबर होता है? बिल्कुल सर। और 1, देखिए मैं ध्यान से दोबारा से, दोबारा से रिकॉल कर रहा हूं, 1 minus 2 sine square n theta by 2, 1 plus 2 cos square n theta by 2, ना मैं दोबारा लिख रहा हूं formula, 1 plus cos n theta 2 cos square n theta by 2। अब एक बात सोचो बेटा, ध्यान सुनना, if N theta की वैल्यू, ध्यान सुनना, एन थीटा की वैल्यू 45 डिग्रीज हो तो एन थीटा बाई 2 की वैल्यू क्या 22.5 डिग्री नहीं हो जाएगी? बिल्कुल सही सर, बिल्कुल हो जाएगी 22.5 डिग्री, है ना। देखना ध्यान से, यहां पे मैं निकालने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले लिखता हूं 1 माइनस कॉस 45, एन थीटा की वैल्यू क्या रखी है 45 is equal upon 2 का अंडर रूट अगर मैं कर दूं तो क्या ये साइन 22.5 डिग्री की वैल्यू है बेटा? देखो ध्यान से, बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही। और similarly under root of One plus cos 45 divided by two किसके बराबर है? Cos 22.5 के बराबर है। और अगर इन दोनों को डिवाइड कर दिया तो क्या ये टेन साढ़े बाईस डिग्री की वैल्यू होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी सर। तो अगर ऐसा है तो छोटे छोटे क्या कह सकता हूं, one minus one by root two upon one plus one by root two equal to tan of 22.5 degrees. This will give you root 2 minus 1 upon root 2 plus 1 as the value of tan 22.5 degrees. And this is how, this is how we'll actually solve for half angle formulas. चले तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप बैठ के सॉल्व करके दिखाएं मुझे टेन सेवन पॉइंट फाइव डिग्री निकालने की कोशिश करें। कितने की निकालना है आपको? टेन सेवन पॉइंट फाइव। कैसे निकालोगे जरा सोचो। टेन थर्टी से पहले टेन फिफ्टीन की वैल्यू निकालना, टेन फिफ्टीन से फिर आपको क्या निकालना पड़ेगा, टेन सेवन पॉइंट फाइव की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। कोशिश करके देखना, इट विल बी फन। और साथ ही साथ में आपको इन दोनों फॉर्मुलेस की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी अगर आपने टेन साढ़े सात डिग्री की वैल्यू निकाल ली तो प्यारे बच्चों। So these are the some important formulas which you must remember along with some important points, that is which are the even functions and which are the odd functions. ठीक है प्यारे बच्चों, चले आगे की तरफ बढ़ते हैं। Now moving on to the next important thing, इसके अंदर एक और इंपॉर्टेंट चीज होती है प्यारे बच्चों, वो होती है ग्राफ्स। क्या होती है बेटा? ग्राफ्स। तो इसके जो ग्राफ्स है साइन के, कॉस के, टेन के, ये हम ग्राफ जब सेक्शन पढ़ेंगे तो उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो सारी वैल्यूज अपने को याद है ही सही और ये सारे फॉर्मुलेस। तो एक बार मैं वापस से कंक्लूड कर देता हूं प्यारे बच्चों। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के अंदर हमने क्या-क्या पढ़ा। ट्रिग्नोमेट्री के अंदर हमने जाना कि एंगल को कैसे मेजर किया जाता है रेडियन और डिग्रीज से। रेडियन और डिग्री में क्या होता है, that pi radian is 180 degrees के इक्विवेलेंट होता है। साथ ही साथ में हमने देखा क्या कि जो रेडियन एंगल होता है वो आर्क एंगल अपॉन रेडियस होता है। जो भी कोई भी एक आर्क जो उसके सेंटर पे एंगल सबटेंड करता है तो उसको रेडियन के फॉर्म में आर्क लेंथ अपॉन रेडियस से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। And then on moving on we get to know about what बेटा trigonometric identity, sine theta, cos theta, tan theta and perpendicular hypotenuse base और उनके बीच का relation, that is due to Pythagoras theorem. साथ ही साथ में टेन थीटा क्या होता है, sine theta upon cos theta और उल्टा नीचे जो भी है, राइट। साथ ही साथ में आप इसको ऐसे भी याद रख सकते थे, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले कम से कम, जिससे आपको कभी भी याद रखने में इसमें समस्या ना जाए। मूविंग ऑन, जब हम आगे चले तो हमने बात करी क्वाड्रेंट रूल की और मैंने आपको बताया कि भाई एक्सिस का बहुत अच्छे से ध्यान रखना, जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस होती है वो चेंज एक्सिस होती है और जो वर्टिकल एक्सिस होती है वो, सॉरी, जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस होती है वो नो चेंज एक्सिस होती है और जो वर्टिकल एक्सिस होती है वो चेंज एक्सिस होती है। क्वाड्रेंट कैसे आइडेंटिफाई करना ये भी मैंने आपको सिखाया और मैंने आपको बताया जब आप क्वाड्रेंट आइडेंटिफाई करें तो देख लीजिए कि राइट वाला एक्स एक्सिस जो है पॉजिटिव एक्स एक्सिस वो टू एन पाई एक्सिस कहलाता है और ये two n plus one pi axis कहलाता है। ऊपर वाले दोनों नीचे two n plus one pi by two axis कहलाते हैं, लेकिन ऊपर वाले में एन इवन होता है, नीचे वाले एक्सिस के लिए एन ऑड होता है। तो सबसे पहला स्टेप है कि आप क्वाड्रेंट को आइडेंटिफाई करें, उसके बेसिस पे प्लस या माइनस साइन लगाएं और उसके बाद आप चेक करें कि वो चेंज एक्सिस पे लाई कर रहा है, अगर कर रहा है तो उसको करस्पॉन्डिंग चेंज एक्सिस के साथ चेंज कर दें। मैंने बताया साइन कॉस में, कॉस साइन में चेंज होगा, टेन कॉट में, कॉट टेन में चेंज होगा, सेक कॉसेक में और कॉसेक सेक के अंदर चेंज होगा। उसके बाद मैंने आपको बताया इंपॉर्टेंट ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले, उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो मैंने आपको बताया वो मैंने आपको बोला कि हाफ एंगल फॉर्मूला आप बहुत अच्छे से याद रखें, साथ में टू थीटा वाले जितने फॉर्मूले हैं उनको भी बहुत अच्छे से याद रखें। तो प्यारे बच्चों अब बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की जो अपन ने देखना था। क्या बेटा, फंक्शंस क्या होते हैं? तो भाई सिंपल छोटी सी चीज है, फंक्शंस के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं अपन। What are functions? Function बेटा एक इंडिपेंडेंट और एक डिपेंडेंट वेरिएबल के बीच में रिलेशनशिप स्टैब्लिश करने का एक माध्यम होता है। फॉर एन एग्जाम्पल, आप कॉम्प्लेन पियोगे तो आपकी हाइट बढ़ेगी, तो कॉम्प्लेन पीना एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, लेकिन आपकी हाइट बढ़ना कॉम्प्लेन पे डिपेंडेंट हो चुकी है। So that is called function and it is represented as, ध्यान से देखिएगा, अगर कोई इनपुट एक्स एंटर किया जाए और उससे अगर आप आउटपुट निकालना चाहते हो तो बीच में आपको फंक्शन का इस्तेमाल करना पड़ेगा, such that y is f of x, जहां पे x जो है वो एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, और y जो है प्यारे बच्चों वो क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है। Y क्या है प्यारे बच्चों, एक डिपेंडेंट वेरिएबल है, है ना। तो y is written as function of x, it is also called input, it is also called output. ठीक है, तो the possible values of x, ठीक है ना, the possible values of x, so the values of x which are allowed, मतलब जो x की वैल्यूज अपन डाल सकते हैं y की वैल्यू निकालने के लिए, उनको अपन कहते हैं प्यारे बच्चों डोमेन, और y की जो आउटपुट मिलता है that is called range. चले कुछ एक आध दो छोटे मोटे एग्जाम्पल देख लेते हैं अपन। तो सबसे पहली चीज अपन देखें, अगर ध्यान से देखना, ध्यान से, अगर मान लीजिए, मान लीजिए एफ ऑफ एक्स अगर आपको दे रखा है three x square plus two, और आपसे किसी ने पूछा कि find f of x, sorry find f of two, तो आप क्या करोगे बेटा, सीधे x की जगह टू पुट कर दोगे और आंसर कितना हो जाएगा, चार तिया बारह और दो चौदह। करेक्ट है कि नहीं है बेटा? और किसी ने आपसे पूछा कि भाई बताइए f of x minus two क्या होगा, तो जहां जहां x था वहां वहां आप x minus two से रिप्लेस कर दोगे और ये आंसर हो जाएगा three times of x square plus four minus two x plus two. This will give you three x square plus twelve minus six x plus two. Right everyone, three x square plus twelve minus six x plus two, तो कितना हो जाएगा ये, Three x square minus six x plus fourteen. See simply क्या करना है, जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, है ना, उसको अगर चेंज करने को बोले तो आप इस तरीके से चेंज करेंगे। That was all about functions which you must need to know. मैं दोबारा रिपीट करता हूं बेटा, let me conclude this whole lecture what we have actually understood in this lecture. First, radian और डिग्री के बीच में रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करना हमको आया। दूसरा, हमने क्वाड्रेंट रूल के बारे में मोटे-मोटे तौर पे जाना कि क्वाड्रेंट रूल होता क्या है और बड़े-बड़े एंगल्स के लिए कैसे क्वाड्रेंट रूल को अपन यूज करते हैं। थर्ड, हमने जो इंपॉर्टेंट बात करी इसके अंदर, वो किसके बारे में बात करी थी बेटा? बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के बारे में बात करी थी, बेसिक आइडेंटिटीज के बारे में बात करी थी जो आपको मालूम होनी चाहिए। And then I talked about what बेटा, जनरल ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला जो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। है मोर और लेस एक चीज और है बहुत, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, देखो ध्यान से, एक चीज और है, मैं यहाँ पे बताना यहीं पे लिख देता हूं मैं, called sine rule of triangles, that is called sine rule for triangles, याद रखेंगे इसको, sine rule for triangles. What is sine rule for triangle? देखना ध्यान से, अगर कोई ट्रायंगल है प्यारे बच्चों, this is A, this is B, this is C, है ना, इसके सामने वाला एंगल अल्फा, इसके सामने वाला एंगल बीटा, इसके सामने वाला एंगल गामा। देखना ध्यान से बेटा। Then sine rule of triangle क्या कहता है? It says that sine alpha upon A equal to sine beta upon B equal to sine gamma upon C. This is the sine rule of triangle. And for similar reasons, देखना ध्यान से, C square जो होता है, कोसाइन रूल क्या कहता है? C square is equals to A square plus B square minus 2ab, angle कितना है इनके बीच का? Cos gamma. This is called cosine rule, this is called cosine rule. ये दो एक्स्ट्रा फॉर्मूला है बेटा, याद रखें आप लोग, it's very important to learn and understand. And last में हमने क्या सीखा बेटा? लास्ट में हमने सीखा फंक्शंस के बारे में कि फंक्शंस एक्चुअली होते क्या हैं और वो क्या होते हैं प्यारे बच्चों, एक इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल के बीच में एक नई, सॉरी, एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश करने की कोशिश करते हैं। So that is all about functions and trigonometry. I hope आप लोगों के सेशन बहुत शानदार लगा हो। ठीक है प्यारे बच्चों, नेक्स्ट सेशन के अंदर अपन और मैथमेटिकल टूल के बारे में बात करेंगे, पर नेक्स्ट सेशन में आने से पहले मेक श्योर करें, मेक श्योर करें ये सारे फॉर्मूलेज और जो जो चीजें पिन पॉइंटेडली बताई गई हैं आपको बहुत अच्छे से याद कर लें। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए tata, bye bye and take care.